टैलेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है या आप दिखते कैसे हो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है? क्या आपकी लाइफ में कभी ऐसा हुआ है कि लोगों ने आपके अपीयरेंस को देख के आपको जज किया हो? क्या बाहर से खूबसूरत होना ही सब कुछ होता है, या इंसान के अंदर की जो खूबसूरती है, उसका दिल कैसा है, वो भी मैटर करता है? क्या अगर आपकी शक्ल अच्छी नहीं है तो आप लाइफ में कुछ कर ही नहीं सकते हो? या अगर आपकी शक्ल अच्छी नहीं है तो कोई आपको पूछेगा ही नहीं? या आपको लगता है आपके अंदर कोई कमी है तो आप किसी दूसरे इंसान से कम हो? हेलो एवरीवन, मेरा नाम है भूमिका चौहान। आज की ये छोटी सी प्यारी सी क्लास होने वाली है on the face of it chapter के ऊपर। ये है एक बहुत ही मजेदार चैप्टर जो हमें जिंदगी की सीख देता है कि हम पहले जिंदगी के बारे में क्या सोचते थे और फिर ये चैप्टर पढ़ने के बाद हम अपनी जिंदगी के बारे में क्या सोचेंगे। जो हमारा कैरेक्टर है डेरी, इस चैप्टर के अंदर बहुत मजेदार कैरेक्टर है। उसका कैसे सोचने का नजरिया, दुनिया को देखने का नजरिया धीरे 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 चैप्टर के दौरान बदला, वो हम सीखेंगे। और आखिरकार उसका ये नजरिया बदला किसने, ये भी हम जानेंगे। आइए शुरू करते हैं आज के chapter on the face of it को। मेरे पीछे एक तस्वीर आपको दिखाई दे रही है जिसमें एक तरफ का चेहरा आपको नॉर्मल और दूसरी तरफ का चेहरा आपको शायद जला हुआ या भयानक दिखाई दे रहा है। तो समझ लीजिए ये डेरी है। डेरी हमारा जो कैरेक्टर है, यहां पर आपको तीन कैरेक्टर्स चैप्टर में देखने के लिए मिलेंगे। एक कैरेक्टर है हमारा डेरी का, दूसरा कैरेक्टर है हमारा लैम्ब का, मिस्टर लैम्ब है, और हमारा जो तीसरा कैरेक्टर है वो है डेरी की मदर का। ये तीन कैरेक्टर्स मेन है जो आपको इस चैप्टर के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। अब डेरी कौन है? डेरी एक छोटी उम्र का लड़का है जिसका आधा चेहरा जला हुआ है। लैम्ब कौन है? लैम्ब एक बड़ी उम्र के इंसान है जो कि वॉर में अपनी एक टांग खो चुके हैं और अब वो बिल्कुल अकेले रहते हैं। तो कैसे दोनों ही डिसेबल्ड हैं, बट लाइफ जीने का नजरिया, लाइफ को जीने का तरीका दोनों का अलग है। एक इंसान छोटी से छोटी चीजों से भी प्यार करता है, छोटी से छोटी चीज उसे खुशी दे देती है, और दूसरा इंसान सबकी नजरों से छुप के रहना चाहता है। आइए शुरू करते हैं चैप्टर को। चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है, पेशेंस बनाए रखिएगा, पर अगर आपने आज ये क्लास लगा ली तो पूरा चैप्टर एकदम आपको क्लियर हो जाएगा मक्खन की तरह। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। Mister Lamb, an old man, is sitting in his garden on a beautiful September day. अब मिस्टर लैम्ब जो हैं, बूढ़े आदमी हैं, अपने गार्डन के अंदर बैठे हुए हैं, खूबसूरत सितंबर का दिन है, और वहां पर वो एक लड़के को देखते हैं जिसका नाम है डेरी, जो चुपचाप लंबी लंबी घास में से चलकर मिस्टर लैम्ब के गार्डन के अंदर एंट्री लेता है और मिस्टर लैम्ब जो है वो उसे एकदम से टोक देते हैं। अब डेरी को लग रहा था कि गार्डन के अंदर कोई नहीं है, लेकिन मिस्टर लैम्ब उसे जब गार्डन के अंदर आता हुआ देखते हैं तो वो उसे टोक देते हैं कि आराम से, वहां पर एप्पल्स बिखरे हुए हैं, तुम गिर सकते हो।
Be careful not to step on the fallen apples, कि आराम से गिर जाओगे वरना सेब गिरे हुए पैर फिसल सकता है। एंड डेरी स्टार्टल, तो डेरी एकदम से डर जाता है क्योंकि डेरी को लगा था कि उस गार्डन में कोई नहीं है, वहां पर उस घर में कोई नहीं रहता है। और जैसे ही एकदम से किसी ने आवाज दी तो डेरी डर गया। He didn't know anyone else was there, क्योंकि वो नहीं जानता था कि वहां पर कोई और भी मौजूद है। Derry shy and wary and says that he thought the garden and house were empty. अब डेरी बहुत ज्यादा शर्मा गया, डर गया और उसने बोला कि अरे मेरे को नहीं पता था, मेरे को लगा कि ना गार्डन में कोई नहीं है और गार्डन बिल्कुल खाली है। तो मिस्टर लैम कहते हैं कि वो उसी का गार्डन, उसी का घर है, पर हर एक इंसान का यहाँ पर स्वागत है। तुम दीवार कूद कर क्यों आए? गेट तो खुले रहते हैं हमेशा गार्डन के, तुम गेट से भी आ सकते थे। तो डेरी जो है वो दीवार कूद के गया था एक्चुअली, ठीक है। तो वो कहते हैं गेट ओपन रहता है। डेरी जो है वो गार्डन की वॉल से आया था कूद के अंदर। डेरी थोड़ा सा डिफेंसिव हो जाता है, मतलब Explanation देने लग जाता है मिस्टर लैम को कि Mister Lamb was watching him and declares that he doesn't want to steal anything. तो वो थोड़ा सा हो जाता है, अरे मैं कोई चोरी वोरी करने नहीं आया था, आपने मुझे देख लिया अंदर आते हुए और ऐसे वैसे। तो वो बच्चा था, डर जाता है चौदह साल का। लैम को कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि अगर जिस इंसान ने अपने घर के गेट ही खुले हुए रखे हैं कि भाई तुम कभी भी आ जाओ, तो वो उस बात से क्या ही फर्क पड़ेगा उनको, है ना। तो वो डेरी को बोलते हैं कि अरे यार यहाँ पे सबका स्वागत है, तुम्हारा भी स्वागत है, ऐसी कोई बात नहीं है। Derry, who reveals himself to be 14 years old, says he needs to go, but Lamb says there is nothing to be afraid. अब डेरी यहाँ पर 14 साल का बच्चा है और वो कहता है चलो ठीक है अब मुझे यहाँ से ना जाना चाहिए, जाना चाहिए। तो मिस्टर लैम कहते हैं अरे तू डर क्यों रहा है, डरने जैसा कुछ भी नहीं है, तुम्हारा जब मन करे तुम इस गार्डन के अंदर आ सकते हो। तो डेरी बोलता है मैं डर नहीं रहा हूं, ठीक है मैं डर नहीं रहा हूं, other people are afraid of him, मैं नहीं डरता, लोग मुझसे डर जाते हैं, मैं जा रहा हूं, मैं जा रहा हूं, मैं जा रहा हूं। एक्चुअली ना डेरी को लोगों के सामने आना अच्छा नहीं लगता था, डेरी को लोगों के सामने आना अच्छा नहीं लगता था। डेरी क्या सोचता था कि लोग मुझे देख के डर जाते हैं, मेरे शक्ल को देख के डर जाते हैं और फिर अजीब अजीब सी बातें करते हैं मेरे बारे में, है ना। तो अब क्या किया जाए, इसीलिए छोटा सा छोटा सा चौदह साल का बच्चा था तो अपने आप को उसने अलग कर लिया लोगों से, ठीक है। मिस्टर लैम पूछते हैं कि क्यों भाई तेरी शक्ल देख के डर क्यों जाते हैं? तो डेरी कहता है कि he knows they always are even if they pretend otherwise. He says they think things about him like that's a terrible thing, that's the ugliest thing I ever saw and poor boy. तो वो कहता है डेरी कि वो जानता है कि वो हमेशा डर जाते हैं मुझे देख के, अगर वो प्रिटेंड भी करें कि नहीं हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा, फिर भी वो मेरे बारे में अलग अलग चीजें बोलते हैं। कैसी चीजें? That is a terrible thing, कि ये क्या है अजीब सी चीज, that is the ugliest thing I ever saw, ये तो सबसे गंदी चीज है जो मैंने कभी देखी हो। पुअर बॉय, बेचारा लड़का, इस तरीके की बातें वो मेरे बारे में बोलते हैं। तो आपको देखो ये सारी चीजें काम आएँगी, चैप्टर में से ही उठाई हुई लाइंस है ये, ठीक है ना। Yes, Derry says he is even afraid of himself when he looks in a mirror. Derry बोलता है यार बाकी लोग तो मुझसे क्या ही डरेंगे, मैं तो खुद अपने चेहरा को देखकर डर जाता हूँ। तो लैम्ब जो है उसकी बातों पे ध्यान नहीं देते, सच में उसकी बातों पे ध्यान नहीं देते वो। और वो क्या करते हैं, अपने क्रैब एप्पल्स के बारे में बात करना शुरू कर देते हैं कि भाई मैं कैसे अब अपने जो एप्पल्स हैं इनको तोड़ूँगा, ठीक है, और कैसे उनसे जेली बनाऊँगा। और वो डेरी को भी बोलते हैं कि तू भी मेरी मदद कर सकता है इन्हें तोड़ने में, जेली बनाने में। तो डेरी को इस बात पे गुस्सा आ जाता है। डेरी बोलता है कि तुम टॉपिक क्यों बदल रहे हो, बात करो इस बारे में। जब मैं बोल रहा हूँ कि लोग मेरे बारे में ऐसी ऐसी बातें करते हैं, तो मिस्टर लैम ने टॉपिक बदल दिया। तो डेरी भी लाइक कि तुमने टॉपिक क्यों बदला भाई, क्यों टॉपिक बदला तुमने? And challenges Lamb to ask what happened to him. और चैलेंज करते हैं कि पूछो मुझसे क्या हुआ मुझे, तुम्हें क्या लगता है मेरे चेहरे को क्या हुआ होगा। तो मिस्टर लैम कहते हैं अरे यार ये कैसा रोंदड़ू सा बच्चा है, क्या अपनी जिंदगी को लेके रोता रहता है। तो मिस्टर लैम कहते हैं कि आग से जल गया होगा तेरा चेहरा। डैडी कहता है नहीं, मेरा चेहरा एसिड से जल गया, एक साइड में एसिड गिर गया था। तो लैम जो है उनको फिर कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से। तो वो आपने देखा कि लैम्ब यहाँ पर उसके अपीयरेंस पर ध्यान नहीं दे रहे, उन्हें फर्क नहीं पड़ता कि डेरी कैसा दिखता है, पर डेरी यहाँ पर अपने लुक्स को लेके बहुत कंसर्न्ड है। और पहली बार डेरी के साथ ऐसा हुआ है कि उसके चेहरे को देखकर सामने वाले ने कुछ रिएक्ट ही नहीं किया, या सामने वाले ने कोई सवाल ही नहीं किया, या सामने वाले को कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। तो डेरी लाइक कि तुम ऐसा क्यों प्रिटेंड कर रहे हो, तुम ये टॉपिक क्यों बदल रहे हो, तुम पूछो मेरे से कि मेरे चेहरे को क्या हुआ है, ये वो ये वो, तुम भी बोलो ये गंदी गंदी बातें मेरे बारे में। एक्चुअली गलती नहीं है, चौदह साल का बच्चा है, ठीक है, इतना भयानक हादसा उसके साथ हुआ है तो उसके दिमाग पे बहुत ज्यादा असर पड़ा है, और क्योंकि सब उसको वैसे ही ट्रीट करते हैं तो उसको आदत हो गई है उस चीज की। अब कोई अगर एक इंसान उस चीज पर ध्यान नहीं दे रहा है या उसके बारे में नहीं बोल रहा है तो उसे लग रहा है ये जबरदस्ती ऐसा कर रहा है, और फिर उसे गुस्सा आ रहा है।
He tells Derry to look at a certain part of the garden and describe what he sees. तो मिस्टर लैम यहाँ पे डेरी को समझाएंगे, देखना कैसे समझा रहे हैं। वो कह रहे हैं देखो डेरी गार्डन देख, तेरे को क्या दिखाई दे रहा है वहां पे? तो डेरी कहता है बकवास, झाड़ है पूरा, वीड्स है। वीड्स क्या होती है? अनवांटेड प्लांट्स। बोले यही घास फूस उगी हुई है। तो लैम पूछते हैं कि कुछ प्लांट्स तो तेरे लिए फूल है और कुछ प्लांट्स तेरे लिए झाड़ फूस है, ऐसा क्यों है? तो भगवान के ही बनाए हुए ना, ये घास फूस भी भगवान ने बनाई है और ये फूल भी भगवान ने बनाया है, तो तू ये क्यों बोल रहा है फिर? देखने वाले का नजरिया। He says it is all life. कह रहे हैं ये सब जीवन है जो उग रहा है, ग्रो कर रहा है, same as you and me, बिल्कुल वैसे ही जैसे तुम और मैं। तो हमें किसने बनाया? हमें भी भगवान ने बनाया है, है ना? हमें किसने बनाया? हमें भी भगवान ने बनाया। तो डेरी अब बहस करता है, क्या कहता है? Mister Lamb aren't the same, कि अरे आप और मैं सेम नहीं है ब्रो, आप अलग हो मैं अलग हूं, ऐसा कैसे बोल सकते हो हम सेम है? तो लैम कहता है तुम्हारा जला हुआ चेहरा है, मेरी एक टिंग की टांग है, नकली टांग थी उनकी, वॉर में उड़ गई थी तो नकली टांग लगा रखी थी। Not important. Derry is interested in this and Lamb says his leg was blown off years ago. अब I have got a tin leg, not important. कह रहे मेरी ये टिन की टांग है और ये इंपॉर्टेंट भी नहीं है। तो डेरी जो है वो इंटरेस्टेड था इसमें। And Lamb says his leg was blown off years ago. तो वो पूछता है कैसे हुआ, तो वो कहता है कि भाई मेरी वॉर में, युद्ध में टांग उड़ गई थी। ठीक है, अब बच्चे जो हैं आस पड़ोस के, वो उसे लैमी लैम लैमी लैम कह के चिढ़ाते हैं। तो वो कहता है कि मुझे फर्क नहीं पड़ता पर उस बात से। Derry says at least Lamb can cover up his leg but Derry can not cover up his burn face. अब डेरी फिर से बोलता है, बोला पर तुम, अब देख पता है लैम क्या बोलता है, लैम बोलता है कि यार देख मेरे को इसे लैमी लैम लैमी लैम करके सारे लोग चिढ़ाते रहते हैं सारा दिन, मैं तो किसी को कुछ नहीं कहता, एक बार बोलेंगे, दो बार बोलेंगे, तीन बार बोलेंगे, वही लोग शाम को आते हैं यहाँ पे टॉफीज खाते हैं, मेरे साथ बैठते हैं, आग में हाथ सेकते हैं, किताबें पढ़ते हैं। डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप अपने ऊपर किस चीज का प्रभाव पड़ने दे रहे हैं। क्या लोगों की बातों का आपके ऊपर प्रभाव पड़ रहा है? क्या वो चीज आपको परेशान कर रही है? क्या वो आपको आगे नहीं बढ़ने दे रही है? ये आप पर निर्भर करता है कि आपकी लाइफ में प्रायोरिटीज क्या हैं, लोगों की बातें या आप खुद। जिस दिन आप अपने आप को प्रायोरिटी देना स्टार्ट कर देंगे उस दिन लाइफ की सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएंगी, लोगों की सारी बातों की वैल्यू आपके लिए जीरो हो जाएगी। कुछ भी बोले, बोलने दो यार, काम है उनका, वो नहीं बोलेंगे कौन बोलेगा?
राइट? तो यहाँ पर he is also saying the same thing. Mister Lamb कहते हैं there is plenty of other things for people to stare at instead, कि लोगों के पास यार और भी बहुत चीजें हैं यार देखने के लिए, तेरा ही चेहरा देखेंगे क्या? हाँ, इतना भी इंपॉर्टेंट नहीं हो तुम कि सब तुम्हें ही देखें। कौन है जिसने डेरी को पीछे मुड़कर नहीं देखा? मतलब वो देखो कितना ज्यादा डेरी कह रहा है तुम तो अपनी टांग ढक सकते हो, मैं अपना मुँह थोड़ी ढक सकता हूँ। तो कहता है तेरे को ही देख रही है क्या सारी दुनिया है, बाकी सब बहुत चीजें हैं देखने के लिए दुनिया में, तेरी शक्ल बची है क्या देखने के लिए? वो यहाँ पर उसको समझाना चाह रहे कि this is not important at all. Like crab apples और the weeds, spider climbing up और टॉल सनफ्लावर्स। कहते देख यार नेचर देख तू कितना प्यारा है, कितनी चीजें हैं देखने के लिए, अगर तू करीब से इन्हें देखेगा तो बहुत चीजें हैं देखने के लिए। मिस्टर लैम कहते हैं इट्स ऑल रिलेटिव, ये सब एक दूसरे से जुड़े हुई चीजें हैं। कैसे? अब वो बोलते हैं ब्यूटी और बीस्ट वाला एग्जाम्पल देते हैं, ब्यूटी एंड द बीस्ट, कि एक एंजल होती है, उसको एक बीस्ट से प्यार हो जाता है, एक जानवर राक्षस से प्यार हो जाता है। कहानी सुनाते हैं वो उसको, फिर कैसे वो उसको किस करती है तो वो एक सुंदर राजकुमार में बदल जाता है। तो कहते हैं ये सब रिलेटिव है, ये ब्यूटी है तो बीस्ट भी है दुनिया के अंदर। तो लैम यहाँ पर उसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं पर डेरी बोलता है कि अरे मेरे को तो कोई किस भी नहीं करेगा, मेरी खुद की मम्मी मुझे किस करती है तो दूसरी साइड किस करती है जो जला हुआ पार्ट नहीं है, कोई मुझे क्यों किस करना चाहेगा। But he knows that in real life the beast wouldn't transform and become a handsome prince. But वो कहता है यार ये तो कहानी है ना, कहानी में तो कुछ भी हो सकता है, रियल लाइफ में कोई बीस्ट नहीं होता, कोई राजकुमार में नहीं बदलता, ये मेरा चेहरा ऐसा है तो ऐसा ही रहेगा, कुछ बदल नहीं सकता है इसमें। He would just stay ugly. बोला मैं जिंदगी भर ऐसा ही रहूँगा, गंदा। Like Derry himself. Derry says no one will ever kiss him. बोला कोई मुझे कभी किस नहीं करेगा except my mother, मेरी माँ के अलावा, और वो भी मुझे जो मेरा बिना जला हुआ चेहरा है वहाँ पर किस करती है, because she has to, और क्योंकि उसे करना पड़ता है, वो मेरी माँ है, इस वजह से, अदरवाइज वो भी ना करे। Derry asks Mister Lamb if his leg ever hurts him. फिर डेरी पूछता है मिस्टर लैम से कि दर्द होता है क्या आपको इस पैर में, होता है क्या आपको दर्द? And he says it doesn't signify, it doesn't matter. तो वो कहते हैं यार क्या ही फर्क पड़ता है यार, अभी नहीं होता है, जब मौसम थोड़ा सा वैसा होता है ना तब ज्यादा दर्द होता है, वरना तो क्या ही फर्क पड़ता है।
तो डेरी उस पर गुस्सा हो जाता है, ranting about other things that people say like how brave people who are disabled और इन पेन। अब पता है क्या होता है, अब उसको ना बड़ा धीरे धीरे गुस्सा आ रहा है। और क्या गुस्सा आ रहा है, वो कह रहा है कि यार लोग मुझे अलग अलग तरीके की सलाह देते हैं। किस तरीके की सलाह देते हैं? बोले मुझे लोग पसंद ही नहीं है। वो मुझे बोलते हैं कि दूसरे डिसेबल्ड लोगों को देखो, तुम्हारे साथ तो और भी बुरा हो सकता था। कई लोग तो मुझे कह रहे हैं मुझे वहीं रहना चाहिए था, जैसे अंधे लोगों को अंधे लोगों के साथ ही रहना चाहिए, उन्हें बाहर नहीं रहना चाहिए, तो मुझे भी वहीं रहना चाहिए था, मेरे लिए आसान होता उन्हीं लोगों के बीच में रहना, या और बुरा हो सकता था मेरे साथ, उन लोगों से कुछ सीखो, हो सकता था तुम अंधे हो जाते, हो सकता है तुम्हारे साथ ये हो जाता। कह रहा मुझे बड़ा गुस्सा आता है इन सब बातों पे। He should just think, he should just think of all the people who are worse off than he. कि तुमसे भी बुरे बुरे हालत में लोग हैं, तुम उनको देखो। तो गुस्सा आता है उसको इस बात पे, कहता है मेरे बारे में इतनी बुरी बुरी बातें करते हैं लोग। Derry says that once he heard two women whispering, कहता है एक बार तो मैंने दो औरतों को सुना फुसफुसा रही थी मेरे बारे में। एक ने कहा that is a face only a mother could love. क्या कहा एक ने? ये ऐसा चेहरा है जिसे केवल एक माँ प्यार कर सकती है। कितना बुरा लगा होगा उस बच्चे को। Mister Lamb challenges him saying that this was only one thing one person said. तो मिस्टर लैम कहते हैं यार एक बार कोई एक चीज एक इंसान ने बोल दी, तू उसको पकड़ के बैठा है, ऐसा थोड़ी चलता है जिंदगी में। And he doesn't have to believe it. और कोई कुछ भी कहेगा तेरे बारे में, अब कोई आके मुझे ये बोले कि तू तो पागल है, तो मैं मान लूं क्या मैं पागल हूं? मान लूं क्या मैं? ये तो मेरे पे डिपेंड करता है ना कि मैं अपने आप को क्या समझती हूँ, या मेरी नजर में मेरी इंपॉर्टेंस है या नहीं है, या मैं क्या हूं। बोले उसने तेरे बारे में कुछ भी बोला और तूने मान लिया। He says that Derry probably keeps his ears shut now to keep from hearing more cruel things. कि तू अपने कान बंद रखना, मत सुनिए बुरी चीजें, बकवास चीजें। डिपेंड करता है कि तू क्या सुनना चाहता है, क्या सुनना नहीं चाहता। अब डेरी कंफ्यूज हो गया, ठीक है, but intrigued and he tells Mister Lamb that he says peculiar things. But उसको कहीं ना कहीं ऐसा हो रहा है कि यार आप बहुत अजीब बातें करते हो यार। उसे मजा भी आ रहा है बट थोड़ा सा उसे कोई यार बड़ी अजीब बातें करते हो यार आप। पेक्यूलियर मतलब विचित्र बातें, अजीब बातें करते हैं। लैम सेज मुझे बात करने का शौक है, मेरे को लोगों के साथ बैठना अच्छा लगता है, but Derry is welcome to leave whenever he wants. बोले पर तुम, तुम्हारा जब मन करे तुम यहाँ आ सकते हो, तुम्हारा जब मन करे तुम यहाँ से जा सकते हैं। Derry is all confused like this, क्या है यार ये इंसान, नजरिया कितना अलग है इस इंसान का। Mister Lamb tells a story about a man who locked himself in the room. अब वो वही वो कह रहा है ना कि मेरा, मेरे को अच्छा नहीं लगता लोगों के बीच में जाना और ये सब चीजें। तो मिस्टर लैम्ब उसको एक बात बताते हैं कि तो सुन, तेरे को पता है एक आदमी की स्टोरी बताता हूँ मैं, उसको क्या लगता था कि इस दुनिया में ना उससे हर चीज से खतरा है, मतलब वो बाहर जाएगा, केले पे फिसलेगा, मर जाएगा, कोई ट्रक उसे उड़ा देगा, उसके ऊपर बिजली गिर जाएगी। बोले उसे ऐसा लगता था। तो उसने क्या किया, अपने आप को एक कमरे में बंद कर लिया कि या मुझे कोई खतरा नहीं, और वो जाके अपने बेड पे बैठ गया। थोड़ी देर बाद क्या हुआ, जो ऊपर तस्वीर टंग रही थी वो सर पे आके गिरी और मर गया। तो जिस इंसान को मरना है वो तो कहीं भी मरेगा ना यार, पर इसका मतलब ये थोड़ी है कि जितनी जिंदगी है उसको भी जीना छोड़ दे, है ना। बहुत सी बार ऐसा होता है, बहुत से लोग आपको डराने की लाइफ में, धमकाने की, आपको पीछे खींचने की, आपको डीमोटिवेट करने की कोशिश करेंगे, पर उनके चक्कर में दब के छुप के कमरे में बैठ जाना, पीछे हट जाना इज नॉट द ऑप्शन। उनकी जिंदगी बर्बाद नहीं हो रही है, बर्बाद आपकी हो रही है। उनकी जिंदगी के दिन कम नहीं हो रहे, आपकी जिंदगी के दिन कम हो रहे हैं, जिसमें आप मजे नहीं कर रहे हो, जिसमें आप मेहनत नहीं कर रहे हो। तो उनकी वजह से अपना दिन क्यों वेस्ट करना? No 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 no, never. He stayed in bed all day, ठीक है कि भाई वो सारा दिन बेड पे बैठा रहा कि कोई भी पॉसिबिलिटी है ही नहीं यहाँ तो कि मैं मर जाऊं, पर वो एक दिन सर पे पिक्चर गिरने की वजह से मर गया। तो डेरी इस बात पे बहुत हंसा, डेरी वाज लाइक अरे भाई साहब, ऐसे बहुत हंसी आई उसको। तो डेरी मिस्टर लैम से पूछता है कि आप सारा दिन क्या करते हो यहाँ पे? तो लैम कहते हैं कि मुझे तो यहाँ धूप में बैठ के बढ़िया आराम से चिल करना पसंद है, किताबें पढ़ना पसंद है, मेरे घर में भी तुम अंदर जाओगे कुछ नहीं है, किताबें ही किताबें हैं, पर्दे हमेशा खुले रहते हैं, मुझे उजाला भी पसंद है, मुझे अंधेरा भी पसंद है, मुझे दोनों चीजें देखना पसंद है, मुझे चीजों को बंद करके रखना पसंद नहीं है। तो डेरी कमेंट करते हैं there aren't any curtains on the windows, वो कहते हैं आपके पर्दे भी नहीं है खिड़कियों पे। तो कह रहे हैं मुझे चीजों को ऐसे शट करके रखना पसंद नहीं है, ओपन फ्री एकदम ऐसा पसंद है। He likes to see the light and the dark and open the windows to hear weather. तो बोलते हैं वो कि यार मेरे को लाइट पसंद है, मुझे डार्क पसंद है, मुझे खुली खिड़कियां पसंद है। Derry says he likes this too. और ये बातें सुन के ना डेरी ऐसा हो जाता है कि यार ये सब चीजें तो मुझे भी बहुत ज्यादा पसंद है। And Lamb comments that Derry does listen to some things after all. और मिस्टर लैम कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि तुम सुनते नहीं हो चीजों को या तुम्हें एहसास नहीं हो रहा है, तुम्हें सब हो रहा है, सब एहसास है तुम्हें। Derry says he hears his family talk about him. वो कहता है मुझे पता है, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, मेरे परिवार वाले बात करते हैं मेरे बारे में। बोले क्या बात करते हैं? कि हमारे जाने के बाद इसका क्या होगा, what is going to happen with him, to him when they are gone, जब वो चले जाएंगे। With that on his face, ये जो चीज है इसके चेहरे पर उसकी वजह से।
Mr. Lamb reminds him that he still has his brain and all his body parts. बोले अरे हाथ है तेरे, पैर है, देख सकता है, बोल सकता है, सुन सकता है, दौड़ सकता है, तू लाइफ में क्या नहीं कर सकता। शायद जिनके पास अच्छा चेहरा है और ये सब चीजें वो भी इतना अच्छा नहीं कर सकते शायद जितना तू अच्छा करेगा अपनी लाइफ के अंदर, right? And he can get on however he wants. बोले तू कुछ भी कर सकता है लाइफ में, जैसा तू चाहे वैसा कर सकता है, if he sets his mind to it. बस एक चीज का ध्यान रखना है कि अगर तू अपना दिमाग लगा लेगा तू, कि तूने एक बार ठान लिया तो तभी, just like Lamb himself does. अब वो पूछता है कि आपके कितने दोस्त हैं, तो लैम कहता है मेरे तो बहुत सारे दोस्त हैं, जितने लोग यहाँ पर, he claims that people come into this house. बोले लोग आते हैं यहाँ मेरे घर में जेली खाने, ठीक है, आग के पास बैठने, फ्रूट खाने के लिए, सब मुझे जानते हैं, सब मेरे दोस्त हैं। तो वो कहता है, he says Derry too is now a friend. बोले अब तुम भी मेरे दोस्त हो। तो डेरी मना करता है। डेरी कहता है but Lamb says that they are friends as far as he is concerned. कहने का मतलब यह है कि Derry too is now a friend. बोले अब तो तुम भी मेरे दोस्त हो। तो डेरी इस बात को प्रोटेस्ट करता है, but Lamb says that they are friends as far as he is concerned. वो मेरे दोस्त हैं जब तक भाई मैं मान रहा हूं। Derry says not everyone can be a friend. Derry कहता है यार सब दोस्त नहीं हो सकते हैं, ठीक है, specially if you only meet them once, कि अगर आप एक बार उनसे मिल गए तो आपके दोस्त हो गए, वो ऐसा नहीं होता है। कुछ लोग ही आपके दोस्त होते हैं और कुछ लोग तो he even hates, and there are some people he even hates, कि कुछ लोग तो ऐसे हैं जिन्हें मैं नफरत करता हूं, प्यार भी नहीं करता। सब आपके दोस्त नहीं हो सकते, आप किसी से एक बार मिले वो आपका दोस्त हो गया, ऐसा नहीं होता है। मिस्टर लैम कहते हैं हेटिंग पीपल इज वर्स। बोले नफरत तो बहुत बुरी चीज है, अगर आप लोगों से नफरत करोगे तो आप कभी भी जिंदगी में कुछ अच्छा नहीं कर पाओगे। और ऐसा क्यों, क्यों बोलते हैं वो ऐसा? वो कहते हैं नफरत तुम्हें अंदर से जला देगी। बोला एसिड तुम्हारे फेस को इतना नहीं जलाएगा जितना तुम्हें नफरत जला देगी अंदर से, then any bottle of acid. कह रहे हैं ये तो किसी बॉटल ऑफ एसिड से भी बुरा है लोगों से नफरत करना, या किसी भी बॉम्ब से बुरा है जिसने मेरी टांग उड़ाई, ये तो बहुत बुरा है बेटा। डेरी एक्सप्लेन करता है कि एक person he had been even better off staying at the hospital with other people like himself. कहते हैं बात बताओ, अब अंधे लोग अगर अंधे लोगों के साथ ही रहने लग जाएंगे तो क्या होगा? कौन किस, मैं अंधा हूं, मैं किसी और आंख वाले इंसान के साथ रह रहा हूं तो मैं उसकी आंखों से जिंदगी देख सकता हूं ना। अंधे लोगों को तुम अंधे लोगों के साथ रख दोगे तो कैसी दुनिया हो जाएगी उनकी, right? He says if all the people will various, uh, disabilities were kept together, कि अलग-अलग डिसेबिलिटीज के लोग को अगर तुम एक साथ रख दोगे, at least there would be nobody to stare at you because you weren't like them.
तो डेरी कहता है कि अरे कम से कम कोई तुम्हें घूरेगा तो नहीं, क्योंकि तुम सब एक जैसे होंगे। डेरी कहता है that he would like to have a place like Mister Lamb's, a garden. कहता है यार मुझे ना आपके जैसा ये गार्डन चाहिए, मुझे बड़ा अच्छा लगा ये, एक घर चाहिए जिसमें पर्दे ना हो। Lamb says that Derry can come whenever he wants to. बोले घर तेरा ही है, जब भी तेरा मन करे तू आ सकता है यहाँ पे। Other people there as well, दूसरे लोग भी ऐसे ही आते हैं। तो डेरी को ऐसा लगता है यार नहीं, दूसरे लोग आएँगे ना तो मैं नहीं आऊंगा, अगर दूसरे लोग आएंगे तो मैं नहीं आऊंगा। डेरी थिंक्स, डेरी सोचता है दैट कि इफ अदर्स वर देयर, कि बाकी लोग अगर वहां होंगे तो वो मुझे देखकर चले जाएंगे, भाग जाएंगे और कभी नहीं आएंगे, और मिस्टर लैम के सारे दोस्त उनसे दूर हो जाएंगे। आपको चुनना होगा, या तो आप मुझे चुनो या बाकी दोस्तों को चुनो। Lamb says he might as well risk it. Even though the neighborhood kids call him Lammy Lamb, he says they still come into his garden because he is not afraid of them. कह रहे वो मुझे कितना भी चिढ़ा, चिढ़ाएं या कुछ भी बोलते रहे, पर वो मतलब ना मुझे उनसे डर लगता है ना उन्हें मुझसे डर लगता है। वो मुझे चिढ़ाते भी हैं फिर भी मेरे गार्डन में आते हैं टॉफी खाने के लिए, समझ रहे हो? क्योंकि मैं उनसे नहीं डरता हूं, तुम बाकी लोगों से डरते हो इसलिए लोग तुमसे डरते हैं। डेरी मिस्टर लैम से पूछते हैं if he lost his leg in the war, and Lamb says certainly, कि आपकी ये जो टांग थी वो वॉर में खराब हुई थी। वो बोलते हैं हाँ। तो डेरी फिर पूछता है कि Mister Lamb can climb the ladder to get crab apples, कि फिर आप ये सीढ़ियों पे कैसे चढ़ जाते हो क्रैब एप्पल्स तोड़ने के लिए? तो लैम कहता है हर एक चीज अपना टाइम लेती है, मैंने सीख लिया धीरे धीरे इसके साथ काम करना, ठीक है, बहुत सारी चीजें मैं अब कर लेता हूं, पहले शायद नहीं कर पाता था पर अब मैं बहुत सारी चीजें कर लेता हूं। तो Derry muses that if he were on his own, कि अगर Mister Lamb could fall off his ladder and no one would find him, कि अगर बाई चांस कभी आप अकेले ऐसा कर रहे होंगे तो सीढ़ी गिर जाएगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपके साथ क्या हुआ, कब हुआ, कैसे हुआ, कहां हुआ। Derry then considers Lamb's earlier offer of helping him pick the apples. फिर बोलता है मैं आपके साथ ना आपकी ये एप्पल्स वो करवाने में मदद करूंगा। Derry says that if he is going to help Mister Lamb, Derry कहता है कि अगर आप मिस्टर लैम की, if he is going to help Mister Lamb with the apples, he will need to let his mother know where he and he lives the miles away. तो कहने का मतलब ये है, वो कहता है कि अगर मुझे आपके साथ आना है और ये एप्पल्स वगैरह तोड़ने हैं ना, तो मुझे जाके मम्मी से परमिशन लेनी पड़ेगी, वरना वो टेंशन में आ जाएंगी। क्या करना पड़ेगा? मम्मी से परमिशन लेनी पड़ेगी। Mister Lamb says he could run home and then come back later.
तो but Derry insist that his mother would never let him come back. Mister Lamb कहते हैं ये रहा तेरा घर, भाग के जा, परमिशन लेके आ जा। तो डेरी कहते हैं अगर मैं घर गया ना और मैंने परमिशन मांगी तो मुझे परमिशन नहीं मिलेगी। And Mister Lamb thinks that this is just an excuse. तो वो कहते हैं मुझे लगता है ये केवल तेरा एक्सक्यूज है, क्योंकि लोग बोलते हैं कि वो वापस आएँगे पर कोई नहीं आता। Derry is the one who would not want to come back. बोले कोई और नहीं रोक सकता तुझे, तू खुद वापस नहीं आना चाहता इसलिए नहीं आ रहा है, वरना तो कोई ऐसा नहीं है कि किसी को रोक ले। Derry asks about the other people who Mr. Lamb said to come to visit him. Derry then declares that he doesn't believe Mr. Lamb has any friends at all. Derry फिर पूछता है दूसरे लोगों से जो मिस्टर लैम्ब से मिलने आते हैं, और डेरी फिर ये बोलता है कि मुझे यकीन नहीं होता मिस्टर लैम्ब कि आपके कोई दोस्त है, उसे लगता है आप यहाँ पर अकेले हैं, बुरी हालत में हैं, और अगर आपको कुछ को कुछ हो गया तो किसी को फर्क नहीं पड़ेगा कि आप जिंदा हैं या मर गए। Lamb says only you think what you please. Lamb बोलते हैं देख भाई, तेरे को जो सोचना है ना तू सोच, मेरे को फर्क नहीं पड़ता, तेरे को जो सोचना है तू सोच। Then he gets up and say he needs to go tend to his bees. और फिर वो वहाँ से उठ के चले जाते हैं और बोलते हैं कि चलो अब मुझे अपनी बीज के पास जाना है। Derry says he thinks Mr. Lamb is crazy. वो कहते हैं तुम पागल हो। But Lamb rebukes him saying that this is only an excuse. बोले अरे रहने दे, ये केवल तेरा एक्सक्यूज है, ठीक है। Like Derry's burnt face is other people's excuse. जैसे दूसरे लोगों का एक्सक्यूज है तेरा जला हुआ चेहरा, वैसे ही तेरा एक्सक्यूज है ये। तू नहीं आना चाहता है वापस इसलिए नहीं आ रहा है। Derry tries to accuse Mr. Lamb of thinking he is ugly as a devil. बार बार वो ऐसा कर रहा है कि मतलब अक्यूज कर रहा है, आरोप सा लगा रहा है कि तुम सोचते हो कि मैं डेविल के जैसा अगली हूँ। And declares that he is a devil, और वो डिक्लेयर करता है कि वो एक डेविल है। But as Mister Lamb walks off to his bees, पर मिस्टर लैम्ब कहते हैं अरे पागल हो गया, बोले जा रहे हैं, समझ ही नहीं आ रही इतनी देर से इसको बात। वो वहाँ से चले जाते हैं। तो डेरी मान जाता है इस बात को कि मिस्टर लैम्ब ऐसा यकीन नहीं करते हैं। डेरी कहता है I like it here, मुझे यहाँ अच्छा है और मैं वापस जरूर आऊँगा। ही रन्स ऑफ, और वो फिर वहाँ से दौड़ के चला जाता है। कह रहा है यार मैं आऊँगा, मैं घर पे जा रहा हूँ, मैं फटाफट से परमिशन लेके आ रहा हूँ। मिस्टर लैम्ब अपनी बीज के पास जब जाते हैं, उनसे बात करते हुए, खुद से बात करते हुए कहते हैं कि कोई वापस नहीं आता है। He says, I'll come back, they never do though. वो कहते हैं कि वो वापस आएँगे पर कोई नहीं आता है। Not them, never do come back. कोई नहीं आता, कोई भी, never, never, never. सब बोल के जाते हैं हम आएँगे वापस।
अब वो घर गया, अपनी माँ से बात करी, तो डेरी की माँ ने मिस्टर लैम के बारे में बहुत सारे रूमर्स सुने थे। सीन टू है ये। बहुत सारे जो रूमर्स सुने थे, तो Mister Lamb has been warned about him and she refuses to let Derry go back to his house. वो मना कर देती है, बोले नहीं जाना है तेरे को, बिल्कुल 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 भी नहीं जाना है तेरे को। तो डेरी डिस्क्राइब करता है लैम्ब को कि वो एक बूढ़ा आदमी है जिसकी टिन की टांग है और वो एक बड़े से घर में रहता है बिना किसी कर्टन के, और कुछ नहीं है, गार्डन है उसके पास। और वो कहता है मैं जा रहा हूं, मुझे वहां बैठना है, चीजों को सुनना है, समझना है, देखना है। Mister Lamb talks about things that no one else does. Mister Lamb चीजों के बारे में ऐसे बात करते हैं जैसे और कोई नहीं करता है, मुझे पसंद है, मैं वहीं जाऊंगा। डेरी की मां फिर उसे मना करती है, तो डेरी कहता है he hates it at home, कहता है मुझे घर में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो डेरी की मां कहती है कि कोई बात नहीं बेटा, होता है, तेरे साथ ही ऐसा हुआ है, तेरा चेहरा ऐसा है, तू ऐसी चीजें बोल सकता है, ऐसा फील कर सकता है। तो डेरी बोलता है यार ये सब चीजें मेरे फेस के बारे में नहीं है, आप हर एक चीज को इसी पे क्यों लेकर आ रहे हो। देखा, डेरी का नजरिया बदल गया चीजों को लेकर। डेरी चिल्लाता है कि मेरे फेस से इसका कोई लेना देना नहीं है, मुझे बस मिस्टर लैम के पास जाना है, चीजों को देखना है, समझना है, सीखना है और इस दुनिया से प्यार करना है। एकदम से बदल गया उसका नजरिया। अब डेरी अपनी मां से जब बात करता है और ये सब चीजें होती हैं, तो वो वहां से आता है और कहता है कि अगर मैं आज नहीं गया ना मां, तो मैं कभी भी कहीं भी नहीं जाऊंगा। यस, वो यहां पर सीधी ये बात बोल देता है, कहता है अगर आज मैं नहीं गया ना तो मैं इस जिंदगी में कभी कहीं नहीं जाऊंगा। और फिर वो वापस आ जाता है। गार्डन में जब वो वापस आता है और आता हुआ चिल्लाता हुआ आता है कि मैं आ गया, देखा मैंने बोला था ना मिस्टर लैम, मैं आ गया। मिस्टर लैम अपनी लैडर पर होते हैं, एक ब्रांच टूट जाती है जिसकी वजह से वो लैडर गिर जाती है, सीढ़ी गिर जाती है। मिस्टर लैम भी साथ साथ नीचे आते हैं और मिस्टर लैम की डेथ हो जाती है। इतने में ही डेरी भागा भागा आता है कि देखो मैं आ गया मिस्टर लैम, आपको डाउट था ना मैं नहीं आऊंगा। और फिर वो मिस्टर लैम की बॉडी को देखता है और वहीं पर एकदम से मतलब परेशान सा हो जाता है कि ये क्या हो गया, लाइफ में पहली बार कुछ किया, अपने मन से किया और आज ये हो गया। Derry kneels beside him saying, I came back, Lammy Lamb, I did come back. Derry starts to cry. देखा मैंने कहा था ना मैं आ गया, मैं आ गया मिस्टर लैम, मैं आ गया। और फिर रोने लग जाता है और पर्दे गिर जाते हैं। और ये था हमारा chapter on the face of it. तो मुझे तो बड़ा मजा आया पढ़ाने में, आशा करती हूँ आप लोगों को भी आया होगा। एंड अगर आप इसके और, अ, बाकी चैप्टर्स के भी और ऐसी वीडियोस चाहते हैं तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Bye bye everyone, take care, all the best.